तो दोस्तों T20 World Cup 2024 का आज 35वां और 36वां मुकाबला खेला गया। 35वां मुकाबला ऑस्ट्रेलिया बनाम स्कॉटलैंड के बीच खेला गया और इस मुकाबले में स्कॉटलैंड को ऑस्ट्रेलिया ने 5 विकेट से हराकर सुपर एट से बाहर कर दिया। तो इन 36वें मुकाबले में पाकिस्तान ने आयरलैंड को हराकर Points Table में काफी बड़ा उलटफेर कर दिया है। तो ऐसे में Points Table में कौन सी टीम कितने पॉइंट के साथ किस नंबर पर है और अब सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए यहां से किस टीम को कितने मैच और जीतने होंगे, वहीं कौन कौन सी और टीमें जो है सुपर एट में क्वालिफाई कर लिया, इस वीडियो में आपको सारी जानकारी जो है मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल जो है ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रुप ए के Points Table की। तो 36 मैचों के बाद ग्रुप ए के Points Table में पांचवें नंबर पर है आज का मैच हारने वाली टीम आयरलैंड। आयरलैंड को आज के मैच में पाकिस्तान ने हरा दिया। आयरलैंड जो अब तक 4 मैच खेले और इन 4 मैचों में से 3 मैच में हार मिली है, जबकि एक मैच बारिश के चलते रद्द हुआ। आयरलैंड के पास टोटल 1 पॉइंट है। नेट रन रेट जो इस टीम का माइनस में काफी खराब और ये team officially T20 World Cup 2024 से बाहर हो गई है। जबकि Points Table में चौथे नंबर पर है कनाडा, जो अब तक 4 मैच खेली और इन 4 मैचों में से एक मैच में जीती है, 2 मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। तो एक मैच बारिश के चलते रद्द हुआ। कनाडा के पास टोटल 3 पॉइंट है, net run rate minus zero point four nine three है और ये team officially T20 World Cup 2024 से बाहर हो चुकी है। जबकि Points Table में तीसरे नंबर पर है आज का मैच जीतने वाली टीम पाकिस्तान। बाबर आजम की कप्तानी वाली टीम पाकिस्तान ने आज के मैच में आयरलैंड को हरा दी। पाकिस्तान जब तक 4 मैच खेले और इन 4 मैचों में से 2 मैच में जीत हासिल किया, जबकि 2 मैचों में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। पाकिस्तान के पास टोटल 4 पॉइंट है, वहीं इस टीम का जो नेट रन रेट प्लस में काफी बेहतर है और Pakistan ICC T20 World Cup 2024 के सुपर एट से ऑफिशियली बाहर हो चुकी है। जबकि ग्रुप ए के Points Table में दूसरे नंबर पर है यूएसए। यूएसए ने T20 World Cup 2024 में काफी बेहतरीन प्रदर्शन किया। इस टीम ने 4 मैच खेले और इन 4 मैचों में से 2 मैच में जीत हासिल किए, एक मैच में बारिश के चलते रद्द हुआ, जबकि एक मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा। यूएसए के पास टोटल 5 पॉइंट है, नेट रन रेट जो इस टीम का प्लस में प्लस 0.127 है और USA ICC T20 World Cup 2024 के ऑफिशियली सुपर एट में क्वालिफाई कर लिए। वहीं ग्रुप ए के Points Table में पहले नंबर पर है इंडिया। रोहित शर्मा की कप्तानी वाली टीम इंडिया जो अब तक चार मैच खेली है और इन चार मैचों में से तीन मैच में जीत हासिल की है, जबकि एक मैच इस टीम का बारिश के चलते रद्द हुआ। इंडिया के पास टोटल सात पॉइंट है, net run rate plus one point one three seven है जो कि काफी बेहतर है और India T twenty world cup 2024 के सुपर एट में ऑफिशियली जगह अपनी पक्की कर ली है। और अब बात करते हैं हम ग्रुप बी के Points Table की, तो ग्रुप बी के Points Table में पांचवें नंबर पर बनी हुई है ओमान। ओमान जो अब तक चार मैच खेली और इन चार के चारों मैच में ओमान को हार का सामना करना पड़ा है। ओमान के पास टोटल जीरो पॉइंट है, नेट रन रेट इस टीम का माइनस में minus three point zero six two है और Oman T twenty world cup 2024 से ऑफिशियली बाहर हो गई है। जबकि Points Table में जो टीम चौथे नंबर पर है वो है नमीबिया। नमीबिया जो अब तक चार मैच खेली है और इन चार मैचों में सिर्फ एक मैच में जीत दर्ज की है, तीन मैचों में हार का सामना करना पड़ा है। वहीं इस टीम के पास टोटल दो पॉइंट है, नमीबिया का net run rate minus two point five two nine और ये team officially T twenty world cup 2024 से बाहर हो चुकी है। जबकि Points Table में तीसरे नंबर पर है आज का मैच हारने वाली टीम स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड को आज के मैच में ऑस्ट्रेलिया ने हरा दी। स्कॉटलैंड जो अब तक चार मैच खेले और इन चार मैचों में से दो मैच में जीत हासिल की है, एक मैच बारिश के चलते रद्द हुआ जबकि एक मैच में हार का सामना करना पड़ा। इस टीम के पास टोटल पांच पॉइंट है, net run rate plus one point two five है और ये team officially T twenty world cup 2024 से बाहर हो चुकी है। जबकि Points Table में ग्रुप बी के जो टीम दूसरे नंबर पर वो है इंग्लैंड। जॉस बटलर की कप्तानी वाली टीम इंग्लैंड जो अब तक चार मैच खेले और इन चार मैचों में से दो मैच में जीत दर्ज की है, एक मैच में हार मिले तो एक मैच बारिश के चलते रद्द हुआ। इंग्लैंड के पास टोटल पांच पॉइंट है, net run rate plus three point six one one है और ये team officially T twenty world cup 2024 के सुपर एट में क्वालिफाई कर लिए। ग्रुप बी के Points Table में सबसे पहले नंबर पर है आज का मैच जीतने वाली टीम ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने आज के मैच में स्कॉटलैंड को हरा दी। ऑस्ट्रेलिया जो अब तक चार मैच खेले और इन चार के चारों मैच में इस टीम ने जीत दर्ज की है। ऑस्ट्रेलिया के पास टोटल आठ पॉइंट है, वहीं नेट रन रेट जो इस टीम का प्लस में plus two point seven nine one है जो कि काफी बेहतरीन है। Australia officially T twenty world cup 2024 के सुपर एट में क्वालिफाई कर लिए। और अब बात करते हैं हम ग्रुप सी के Points Table की, तो ग्रुप सी के Points Table में जो टीम पांचवें नंबर पर है वो है Papua New Guinea. Papua New Guinea जो अब तक तीन मैच खेली है और इन तीन के तीनों मैच में हार का सामना करना पड़ा है। पपुआ न्यू गिनिया के पास टोटल जीरो पॉइंट है, net run rate minus zero point eight eight six और ये team officially T twenty world cup 2024 से बाहर हो चुकी है। अब इस टीम को एक मैच और खेलना है। जबकि चौथे नंबर पर है उगांडा, जो अब तक चार मैच खेले और इन चार मैचों में से तीन मैच में हार मिली है, एक मैच में इस टीम ने जीत दर्ज की है। उगांडा के पास टोटल दो पॉइंट है, net run rate minus four point five one zero है और ये टीम भी officially T twenty world cup 2024 से बाहर हो गई है। ग्रुप सी के Points Table में तीसरे नंबर पर है केन विलियमसन की कप्तानी वाली टीम न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड जो अब तक तीन मैच खेले और इन तीन मैचों में से एक मैच में जीत दर्ज की है, दो मैचों में हार का सामना करना पड़ा। न्यूजीलैंड के पास टोटल दो पॉइंट है, net run rate minus zero point two four one. अभी इस टीम को एक मैच और खेलें और अगर न्यूजीलैंड उस मैच में जीत दर्ज कर लेती है तो भी ये टीम सुपर एट में क्वालिफाई नहीं कर पाएगी। New Zealand officially T twenty world cup 2024 से बाहर हो चुकी है। वहीं ग्रुप सी के Points Table में दूसरे नंबर पर है वेस्ट इंडीज। वेस्ट इंडीज जो T20 World Cup 2024 में काफी बेहतरीन प्रदर्शन किए। इस टीम ने तीन मैच खेले अब तक और इन तीन के तीनों मैच में जीत दर्ज की है। वेस्ट इंडीज के पास टोटल छह पॉइंट है, net run rate plus two point five nine six है, जो कि काफी बेहतर। अभी इस टीम को एक मैच और खेलना है और ये team officially T20 World Cup 2024 के सुपर एट में अपनी जगह पक्की कर चुकी है। ग्रुप सी के Points Table में सबसे पहले नंबर पर है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान जो अब तक तीन मैच खेले और तीन के तीनों मैच में जबरदस्त जीत दर्ज की है। अफगानिस्तान के पास टोटल छह पॉइंट है, नेट रन रेट इस टीम का प्लस में सभी टीमों से बेहतर है, प्लस four point two three zero इस टीम का नेट रन रेट है। अभी इस टीम को एक मैच और खेलना है और Afghanistan ICC T20 World Cup 2024 के सुपर एट में ऑफिशियली क्वालिफाई कर चुकी है। और अब हम बात करते हैं ग्रुप डी के Points Table की। तो ग्रुप डी के Points Table में जो टीम पांचवें नंबर पर है वो है श्रीलंका। श्रीलंका पांचवें नंबर पर बनी हुई इस टीम ने अब तक तीन मैच खेले और इन तीन मैचों में से दो मैच में हार का सामना करना पड़ा, वहीं एक मैच बारिश के चलते रद्द हुआ। श्रीलंका के पास टोटल एक पॉइंट है, net run rate minus zero point seven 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 है और इस टीम को एक मैच और खेला। अगर उस मैच में ये टीम जीत हासिल करती है तो भी ये टीम सुपर एट में क्वालिफाई नहीं कर पाएगी। श्रीलंका ऑफिशियली सुपर एट से बाहर हो चुकी है। Points Table में चौथे नंबर पर है नेपाल, जो अब तक तीन मैच खेली है और इन तीन मैचों में से दो मैच में हार का सामना करना पड़ा, एक मैच बारिश के चलते रद्द हुआ। नेपाल के पास टोटल एक पॉइंट है, net run rate minus zero point two nine three है। अभी इस टीम को एक मैच और खेला और Nepal T20 World Cup 2024 से ऑफिशियली बाहर हो चुकी है। जबकि ग्रुप डी के Points Table में तीसरे नंबर पर है नीदरलैंड, जो अब तक तीन मैच खेली है और इन तीन मैचों में से एक मैच में जीत दर्ज की है, दो मैच में हार का सामना करना पड़ा। नीदरलैंड के पास टोटल दो पॉइंट है, net run rate minus zero point four zero eight है। अभी इस टीम को एक मैच और खेले और नीदरलैंड को उस मैच में जीत हासिल करनी होगी, साथ में नेट रन रेट भी बेहतरीन करना होगा सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं ग्रुप डी के Points Table में जो टीम है दूसरे नंबर पर है वो टीम है बांग्लादेश, जो अब तक तीन मैच खेले और इन तीन मैचों में से एक मैच में हार का सामना करना पड़ा।
दो मैचों में इस टीम ने जीत हासिल कर ली है। बांग्लादेश के पास टोटल चार पॉइंट है, net run rate plus zero point four seven eight है। अभी इस टीम को एक मैच और खेलें और बांग्लादेश को उस मैच में जीत दर्ज करनी होगी सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। अगर बांग्लादेश अपने उस मैच में जीत दर्ज कर लेती है तो ये टीम ऑफिशियली सुपर एट में अपनी जगह पक्की कर लेगी। ग्रुप डी के Points Table में पहले नंबर पर है साउथ अफ्रीका, जो अब तक चार मैच खेली और चार के चारों मैच में साउथ अफ्रीका ने जीत हासिल की है। साउथ अफ्रीका के पास टोटल आठ पॉइंट है, net run rate plus zero point four seven zero, जो कि काफी बेहतर है और ये team T twenty world cup 2024 के सुपर एट में ऑफिशियली क्वालिफाई कर चुकी है। तो दोस्तों ये रहा T twenty world cup 2024 का नया Points Table, जो कि 36वें मैच के बात करें। तो दोस्तों आपको क्या लगता है T20 World Cup 2024 में ग्रुप डी से बांग्लादेश नीदरलैंड में से कौन सी एक टीम रहेगी जो सुपर एट में क्वालिफाई कर पाएगी? कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने, अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.